हेलो दोस्तो, स्टूडेंट और फिर्दोस कम्प्यूटर मैं आज आप लोग के सामने एक ऐसी बात रखने जा रही हूँ कि घबराना मत सब अच्छा ही होगा मुश्किले आएं तो फिक्र कैसी तन की जाने, मन की जाने जाने चित की चोरी उस रब से भला क्या छिपे है, जिसके हाथ है सबकी डोरी जिन्दगी की पाटशाला में सब कुछ पढ़ाया जाता है त्रिकोड, शंकोड, लगूकोड, सटकोड पर जिन्दगी में जो सबसे महत पूर्ण है वो कभी पढ़ाया नहीं जाता और वो है द्रस्टी कोड आप जिन्दगी में कितने भी आगे क्यों न निकल जाएं फिर भी सैकडो लोगों से पीछे ही रहोगे और आप जिन्दगी में कितने भी पीछे न रह जाएं फिर भी सैकडो लोगों से आगे ही रहेंगे इसलिए अपने जीवन का हमेशा आनन्द उठाईए आगे पीछे तो चलता ही रहेगा पूरे समंदर का पानी भी एक जहाज को डुबा नहीं सकता तब तक जब तक जहाज पानी को अंदर ना आने दे इसी तरह दुनिया का कोई भी नाकरात्मक विचार आपको नीचे गिरा नहीं सकता तब तक जब तक आप उसे अपने अंदर ना आने दे जब जीवन में बुराई आने लगे तो समय रहते उसे मिटी में मिला दे कहीं ऐसा नहों कि वो आपको मिटी में मिला दे जीवन में जो भी होता है किसी कारण से होता है इसलिए परिडाम को ठीक करने से पहले कारण को ठीक करो आप जीवन में वापिस नहीं जा सकते और शुरुवात को बदल नहीं सकते पर आप जहां हैं वहां से शुरुवात कर सकते हैं और आप आने वाला कल को बदल सकते हैं जीवन में सब कुछ खोने जैसा कुछ भी नहीं होता हमें एक नई शुरुआत का इंतिजार करना होगा हर सुबा हम फिर से जनम लेते हैं और हमारे इसलिए सबसे महतपूर यही है हम आज क्या करते हैं, कैसे जीते हैं याद रखना, हर वैक्ति को इस धरती पर भागिसे ज्यादा नहीं मिलता अगर आप ये सोचते हैं की आपके पाऊं में जूते नहीं है तो हमेशा ये बात याद रखना कि इस धरती पर ऐसे भी बहुत से लोग हैं जिनके पास पाऊं तक नहीं है कहते हैं मिलता तो बहुत कुछ है जिन्दगी में मगर हम गिंती उन्हीं की करते हैं जो हासिल ना हो सका इसलिए अपनी जिन्दगी में कभी नाराज मत होना क्या पता आप जैसे जिन्दगी किसी का सपना हो ये तो तै है कि जिन्दगी में दर्द बहुत है और ये आपके हाथ में नहीं है पर हाँ दुखी होना या दुखी होना आपके हाथ में आवशे है हो सकता है कि हर दिन अच्छा ना हो लेकिन हर दिन कुछ न कुछ अच्छा जरूर होगा बस ये सोचकर जिन्दगी जीओ जो होता है अच्छे के लिए ही होता है भले अभी हमें बुरा लग रहा है लेकिन आगे चल कर पता चल जाएगा कि जो भी हुआ अच्छे के लिए ही हुआ हमारी आस्था की सबसे बड़ी परिक्षा तब होती है जब हमें जो चाहिए था वो नहीं मिलता फिर भी हमारे दिल से ईश्वर के लिए सदा धन्यवाद ही निकले मुश्किल वक्त में भी सबसे बड़ा सहारा है उम्मीद जो एक प्यारी सी मुस्कान लिए कानों में कहती है घबराओ मत सब अच्छा ही होगा तो दोस्तों फिर मिलेंगे एक ऐसी वीडियो के साथ तब तक मयाल फ्रेंड टेक क्यार एंड थैंक यू